मैं बहुत मिस कर सिद्धार्थ को।
सिद्धार्थ के जाने के बाद उनकी फैमिली और उनके फैंस की बुरी हालत हो गई है। लेकिन वही आप शहनाज को देखेंगे तो रोने पर मजबूर हो जाएंगे। शहनाज तो मानो अपना सब कुछ खो ही बैठी है। जी हाँ, शहनाज का बार बार बेहोश होना, खाना न खाना, ये सब देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं
ਕਾਸ਼ ਐਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰੱਬ ਦੇ
कि सिद्धार्थ शुक्ला उनके लिए क्या थे। शहनाज चीख चीख कर यही बोलती है कि सिद्ध वापस आ जा,
मेरी नींद खराब करके।
क्योंकि शहनाज ने सिद्ध के साथ अपनी लाइफ जोड़ ली थी। ये दोनों अच्छे दोस्त तो थे, लेकिन साथ में ही इनके दोनों में प्यार और मोहब्बत थी। माँ की आंखों के तारे और बहनों के दुलारे सिद्ध इस दुनिया में नहीं है।
शुक्ला जी बढ़िया।
ये जानते हुए उनकी बूढ़ी माँ और बहनों पर क्या बीत रही होगी। सिद्धार्थ के जाने का दुख तो हम सबको है, लेकिन जिस तरह से शहनाज का रो रो कर बुरा हाल है,
ਕਾਸ਼ ਐਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰੱਬ ਦੇ ਪੈਰੀਂ।
न जाने शहनाज खुद को कैसे संभालेगी। शहनाज अपना आपा खो बैठी, उसे यकीन कर पाना बहुत मुश्किल लग रहा है। उनसे ये सदमा बर्दाश्त नहीं हो रहा है।
तू मेरा है, ठीक है, और तू मेरा।
वहीं सिद्धार्थ की मां का रो रो कर बुरा हाल है। उन्होंने अपने पति को खो दिया, अब उन्होंने अपने बेटों को भी खो दिया है। उनसे ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी वो अपने आप को संभाले हुए हैं। शहनाज रो रो के सिद्धार्थ सिद्धार्थ चिल्ला रही है।
Introducing my happiness.
दोस्तों, शहनाज बुरी तरह से टूट चुकी, अब कैसे संभालेगी वो अपने आप को। शहनाज का दुख देखा नहीं जाता। शहनाज बिग बॉस थर्टीन में कहती थी कि मुझे ट्रॉफी नहीं जीतनी है, मुझे सिर्फ सिद्धार्थ को जीतना है,
ਕਾਸ਼ ਐਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰੱਬ ਦੇ।
और उन्होंने सिद्धार्थ को जीत भी लिया था। में से बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो चुका है। भगवान से हम यही प्रे करेंगे कि शहनाज को भगवान सांत्वना बंधाए, भगवान सिद्धार्थ की आत्मा को शांति दे।
मेरी नींद खराब करके।